मित्रों नमस्कार, मैं हूं आपका मित्र Kamal Nandlal और मैं आप सभी मित्रों का, आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं आप ही के अपने चैनल Kamal Nandlal पर। ये चैनल आपका है, आपके लिए है, आप इसका मूल कारण है। इसलिए चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन ज़रूर दबाएं और शेयर ज़रूर करें। पुण्य ज़रूर कमाएं। शेयर जो है आपका बड़े पुण्य का काम करेगा, आपके जीवन में सुख समृद्धि और सौभाग्य लेके आएगा और जो आपके शेयर को देख रहा है उसके जीवन से दुख, दुर्भाग्य और दरिद्रता को मिटाएगा। चैनल आप यूट्यूब, आईजीटीवी नेटवर्क और फेसबुक पर देख रहे हैं। हम शुरू करने जा रहे हैं विशेष आज का राशिफल, यानी कि आपका राशिफल, Kamal Nandlal का आज का राशिफल। इस राशिफल में हम आपको बताएंगे मेष राशि से लेके मीन राशि के पूरे दिन का हाल, राशि अनुसार उपाय भी बताएंगे। चलिए अब राशिफल शुरू करते हैं और बात करेंगे सबसे पहले मेष राशि की। करियर में तरक्की के नए रास्ते खुलेंगे, प्रेम संबंधों में मजबूती आएगी, दाम्पत्य जीवन सुखी रहेगा, कारोबार में घर वाले जो है वो सहयोग करेंगे, उनका सहयोग मिलेगा। बिजनेस के लिए की गई ट्रैवल जो है वो आपके लिए फ़ायदेमंद रह सकती है। पुराने दोस्तों से मुलाकात आपको काम में फ़ायदा दिला सकती है। एक छोटा सा उपाय ज़रूर करें, गाय को रोटी खिला दीजिए, सब कुछ अच्छा होगा आपके साथ में। बात करेंगे राशि नंबर दो वृष यानी कि टॉरस की। वृष राशि वालों, किस्मत आप पर मेहरबान रहने जा रही है। वृष राशि वालों, आपके अंदर नई एनर्जी का संचार हो सकता है। आपके कामों की ऑफिस में तारीफ होगी, सीनियर्स भी और सबॉर्डिनेट्स दोनों तारीफ करेंगे। किसी बड़ी कंपनी से जुड़ने या फिर पार्टनरशिप करने का आपको मौका भी मिल सकता है। हेल्थ अच्छी रहेगी, करियर में आगे बढ़ने के कई मौके भी मिलेंगे। एक छोटा सा उपाय ज़रूर कीजिए, किसी बच्चे को पेन गिफ्ट कर दीजिए, सब कुछ अच्छा होगा आपके साथ। बात करेंगे तीसरी राशि मिथुन यानी कि जेमिनाई की। मिथुन राशि वालों, संडे का दिन घरेलू कामकाज और रखरखाव में बीत सकता है। फैमिली के साथ समय बिताने का मौका भी मिल सकता है। बच्चों के साथ घूमने का आप प्लान भी बना सकते हैं। शाम के समय किसी दोस्त की पार्टी में भी आप जा सकते हैं। वर्किंग वुमेन्स को बिजनेस में तरक्की मिलने के योग नज़र आते हैं। एक छोटा सा उपाय ज़रूर करें, 21 बार ओम का जाप कर लीजिए, सब कुछ अच्छा होगा आपके साथ। बात करेंगे चौथी राशि कर्क यानी कि कैंसर की। कर्क राशि वालों, किसी अनजान व्यक्ति पर भरोसा करने से आपको मैं बचने की सलाह देता हूं। सोच समझकर ही किसी काम को करें। स्टूडेंट्स को पढ़ाई में ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी अगर उन्हें सक्सेस चाहिए तो। इस राशि के जो जनरल स्टोर्स के ओनर हैं उनको व्यापार में बिजनेस को बढ़ाने का बहुत अच्छा मौका मिलेगा, बड़ा फ़ायदा मिल सकता है।
अपनी भाषा पर आप बस थोड़ा सा कंट्रोल रखना है, किसी भी क्लाइंट से या किसी से भी हार्ड बात ना करें। और एक छोटा सा उपाय ज़रूर करें, वो ये कि किसी ज़रूरतमंद को चावल का दान कर दीजिए। बात करेंगे पांचवी राशि सिंह यानी कि लियो के सिंह राशि वालों, देखिए राशिफल ये बता रहा है ग्रह नक्षत्र की खर्चों में बढ़ोतरी हो सकती है। पैसे के लेन देन में आपको सावधानी बरतनी होगी, इसकी मैं सलाह देता हूं। किसी पर तुरंत भरोसा करके उधार न दें, अन्यथा पैसा आपका फंस सकता है। छोटी मोटी बातों में लोगों से उलझ सकते हैं आप, इसलिए थोड़ा अपने आप पे कंट्रोल रखें। अपने प्लान किसी से शेयर ना करें। माँ की सेहत पर आपको ध्यान देना होगा और जीवन साथी किसी बात से नाराज़ भी रह सकता है। एक छोटा सा उपाय ज़रूर कीजिए, गणेश जी को हरा वस्त्र चढ़ाइए, सब कुछ शुभ होगा। बात करेंगे छठी राशि कन्या यानी वर्गो की। कन्या राशि वालों, सेहत बहुत अच्छी रह सकती है आपकी। आप पूरे कॉन्फिडेंस के साथ काम करेंगे, समाज में अच्छी छवि बन सकती है आपकी। किसी खास विषय में सोच में आपके बदलाव आ सकता है, आपका नज़रिया बदल सकता है। सेल्स एंड मैनेजमेंट की फील्ड से जुड़े हुए जो लोग हैं उनको अच्छे क्लाइंट्स मिल सकते हैं। हर व्यक्ति आपके साथ अच्छा व्यवहार कर सकता है। दिन अच्छा है, छोटा सा उपाय ज़रूर कीजिए, किसी मंदिर में मिट्टी के दिए में घी डालकर जलाइए, सब कुछ बढ़िया होगा आपके साथ। बात करेंगे सातवीं राशि तुला यानी लिब्रा की। तुला राशि वालों, घर वालों के साथ मनमुटाव हो सकता है, ऐसी संभावना बनती है। किसी बड़े ग्रुप से जुड़कर काम करने का आपको मौका मिल सकता है। काम का बोझा बढ़ सकता है। किसी खास काम को निपटाने के लिए समय का आपके लिए कम पड़ जाएगा। टाइम मैनेजमेंट पर थोड़ा सा ध्यान दीजिए। शरीर में थोड़ी सुस्ती रह सकती है। एक छोटा सा उपाय ज़रूर कीजिए, अपनी जेब में पीला रुमाल रखिए, सब कुछ अच्छा होगा आपके साथ। बात करेंगे आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो की। वृश्चिक राशि वालों, छोटी-छोटी बातों में खुशी तलाशने की कोशिश करेंगे। सेहत ठीक रहने से मन शांत रहेगा आपका। संगीत से जुड़े जो लोग हैं उनको किसी अच्छी जगह, बड़ी जगह परफॉर्मेंस करने का मौका मिल सकता है। लोगों के बीच आपकी अलग छवि बन सकती है। कोई रिश्तेदार आपकी मदद भी कर सकता है। एक छोटा सा उपाय ज़रूर करें, मस्तक पर चंदन से तिलक लगाएं, सब कुछ अच्छा होगा आपके साथ में। बात करेंगे नवी राशि धनु यानी सजिटेरियस की। धनु राशि वालों, हेल्थ कुछ बिगड़ सकती है। देखिए बारहवां चंद्रमा है, पारिवारिक काम को पूरा करने में कुछ सफलता भी मिल सकती है। आर्थिक पक्ष भी आपका मजबूत रह सकता है। घर पर कोई खास मेहमान आ सकता है। स्टूडेंट्स को पढ़ाई में आ रही परेशानी जल्दी ही सॉल्व हो सकती है। शाम में दोस्तों के साथ पार्टी में एंजॉय भी कर सकते हैं। छोटा सा उपाय ज़रूर कीजिए, पक्षियों को दाना डालिए, सब कुछ अच्छा होगा आपके साथ में। बात करेंगे दसवीं राशि मकर यानी कैप्रिकॉर्न की। मकर राशि वालों, कार्य क्षेत्र में, प्रोफेशन में सफलता के लिए ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी आपको। इमोशंस को बैलेंस करने की पूरी कोशिश करेंगे आप, अच्छा है ये। खुद को शांत रखें, इससे लाभ मिलेगा। शाम के समय किसी फंक्शन में शामिल भी हो सकते हैं आप। संडे की पूरी शाम फैमिली के साथ एंजॉयमेंट में बीतेगी। एक छोटा सा उपाय ज़रूर कीजिए, वो ये कि भगवान कृष्ण को माखन मिश्री का भोग लगाइए, सब कुछ अच्छा होगा आपके साथ में। बात करेंगे ग्यारहवीं राशि कुंभ यानी कि एक्वेरियस की। कुंभ राशि वालों, संडे पर आपकी क्रिएटिविटी में बढ़ोतरी होती हुई दिखाई देती है। संतान को सुख मिलता है, ऐसी संभावना बनती है। लोग आपसे मिलकर बहुत इंप्रेस होते हैं। आपकी पर्सनालिटी में इंप्रूवमेंट आता है। बिजनेसमैन के कामकाज में तेज़ी रहने के योग हैं। पैसों के मामले में मजबूती आ सकती है। महिलाएं कपड़ों की खरीदारी करने शॉपिंग मॉल जा सकती हैं। एक छोटा सा उपाय ज़रूर कीजिए, वो ये कि कोई पीला फूल अपने साथ रखिए, सब कुछ अच्छा होगा आपके साथ में। बात करेंगे बारहवीं राशि मीन यानी पाइसेस की। मीन राशि वालों, युवाओं का ज़्यादातर समय दोस्तों के साथ मौज मस्ती में बीत सकता है। परिवार के लिए शॉपिंग करने जाएंगे। अपनी क्षमताओं पर आपका भरोसा बढ़ेगा। फैमिली मेम्बर्स आपसे खुश रहेंगे। शादीशुदा जीवन भी जो है वो बहुत अच्छा रहने वाला है। शुभचिंतकों से मिली हुई सलाह आपके लिए लाभकारी रहेगी, उसे ज़रूर फॉलो करें। एक छोटा सा उपाय ज़रूर कीजिए, किसी गरीब महिला को लाल कपड़ा गिफ्ट कर दीजिए, सब कुछ अच्छा होगा आपके साथ में। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। कल आज के राशिफल में Kamal Nandlal का आज का राशिफल में आपसे ज़रूर मुलाकात होगी। और आप सजेशन दीजिए, आप राशिफल में और क्या देखना चाहेंगे। हम बहुत सहजता से और बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में इसे बनाने की कोशिश कर रहे हैं। जाने से पहले आपसे ज़रूर कहूँगा, ये चैनल आपका है, आपके लिए है, और आप ये जो चैनल है इसे यूट्यूब पर, फेसबुक पर और आईजीटीवी नेटवर्क पर देख रहे हैं, फॉलो कीजिए। साथ ब साथ के अंदर इसे शेयर कीजिए, क्योंकि आपका एक शेयर जो है ना बहुत बड़ा काम करेगा। सुख समृद्धि और सौभाग्य तो लाएगा ही लाएगा, लेकिन जो आपका शेयर देख रहा है उसके जीवन से दुख दुर्भाग्य और दरिद्रता मिटेगी। शेयर ज़रूर करें और पुण्य ज़रूर कमाएं। अब इजाज़त दीजिए इस उम्मीद के साथ कि हम सभी का आने वाला कल आज से कुछ बेहतर हो, सुंदर हो, सुखद हो। नमस्कार, नमः शिवाय, हर हर महादेव।